माँ, <laughs> तुम पर ये जोड़ा तो बहुत शोभा दे रहा है। सवेरे सवेरे कहाँ जाने की तैयारी हो रही है सज धज कर?
ज्यादा मक्खन मत लगा माँ को, बस पड़ोस में जा रही हूँ। पद्मा काकी की बहू की आज गोद भराई है ना, न्योता देकर गई है। आस पड़ोस वालों में हम नहीं जाएंगे तो हमारी खुशियों में शरीक होने कल को कौन आएगा? पता नहीं मेरे घर अंगना के सोए भाग्य कब जागेंगे, कब मेरी भी बहुएं आएंगी और मैं उनकी गोद भराई करूंगी। कुछ देर में आशा पड़ोसन पद्मा के घर में चल रही गोद भराई में आती है। अरे आ आ आशा, तेरा ही रास्ता देख रही थी। देखो सबसे पास पड़ोस में होकर भी कितनी देर से आई है। क्यों रे, खाली मुंह दिखाने के लिए आई है? देख लियो तेरी बहुओं की बारी में मैं भी ऐसे करूंगी। तभी दुख जताते हुए बूढ़ी आशा कहती है, मगर पहले मेरे बेटों का घर तो बसे। कई लड़की वाले देखने आए मगर एक कमरे का घर देखकर चले गए। आजकल के जमाने में कमाई देखकर शादी होती है। अरे तू चिंता मत कर, मेरी जानकारी में पंडित जी हैं, गरीब से गरीब घर का रिश्ता भी लगवा देते हैं। शिव जी की दया हुई तो इस साल चटमंगनी पट ब्याह हो जाएगा और अगले साल तक तू गोदी में पोता खिलाएगी। तेरे मुंह में घी शक्कर पद्मा। कुछ ही दिन में पंडित जी दो गांव की लड़की की तस्वीर दिखाते हैं।
ये देखो बहन जी, ये दो रिश्ते बचे हैं, कहो तो इनसे बात चलाऊं, दोनों गांव की हैं।
पर मुझको अपने चारों कुंवारे बेटे के लिए बहू चाहिए। तभी संदीप प्रदीप आकर कहते हैं,
माँ, आप हम दोनों के लिए रिश्ते मत देखिए, हमने आपकी बहुएं ढूंढ ली हैं, वो यहीं शहर में हैं।
तो फिर पंडित जी आप इन दोनों से बात बढ़ाइए, बस इस साल में मेरे चारों बेटों की लगन हो जाए। कुछ ही दिनों में आशा देवी अपने चारों बेटों की शादी करवाकर दो गांव वाली बहू चंपा चमेली और शहर वाली प्रियंका और ट्विंकल को ले आती हैं। शहर वाली बहू बहुत ही घमंडी मिजाज की होती है। आओ मेरे घर की लक्ष्मी, मेरे घर अन्नपूर्णा, तुम्हारा स्वागत है। ओह गॉड, ये है हमारा ससुराल। ये तो फिल्मों वाली खंडहर हवेली की तरह दिखता है। एनीवे मम्मी जी, हमारा बेडरूम कहाँ है? सास थोड़ा हिचकते हुए बोली, बहू हमारे पास में केवल ये एक ही कमरा है। ये सुनते ही दोनों शहरी बहू घमंड झाड़ने लगती हैं। What nonsense सासू माँ, तो क्या हम चारों बहू इस एक कमरे में रहेंगे? प्राइवेसी नाम की भी कोई चीज होती है। मैंने तो सोचा था कि ज्यादा नहीं डबल रूम तो होगा। दोनों शहरी बहू सास को एक कमरे के लिए कोसती हैं, तभी गांव वाली बहुएं घूंघट में से बोलती हैं, जेठानी जी, घर छोटा हो या बड़ा, ज्यादा कमरों का हो या एक कमरे का, उससे कुछ नहीं होता, क्योंकि घर संसार तो प्यार से निभता है और आप दोनों ने तो प्यार करके शादी की है। तभी सास गुस्से में गांव वाली बहुओं को डांट लगाती है, चुप करो, तुम दोनों को आम की तरह बीच में टपकने को किसने कहा? प्रियंका बहू और ट्विंकल बहू संपत्ति वाले घर से हैं। बहुओं मुझको थोड़ा टाइम दो, अभी शादी में खर्चा लगा है, थोड़ा बहुत पैसा जुड़ जाने तो मैं तुम दोनों के लिए अलग अलग कमरा बनवा दूंगी।
पर आज तुम्हारी सुहाग रात है, इस माचिस के डिब्बे जितने कमरे में हम चारों सुहाग रात कैसे मनाएंगी? अरे आज के लिए कमरा तुम दोनों ले लो और मैं बीच में पर्दा डाल देती हूँ, और तुम दोनों गांव वाली बहुओं आंगन में बिस्तर डाल लो। सास शहरी और गांव वाली बहुओं में फर्क करके उनको कमरे में सुलाती है और गांव वाली बहुएं गर्मी में रात भर बेचैन होती हैं। यहाँ तो मच्छर काट काट कर खा रहे हैं। सासू माँ ने शहरी बहुओं को पूरा कमरा दे दिया और हमको गर्मी में सुला दिया। ये तो जरा सा भेदभाव है। हम कर भी क्या सकते हैं चमेली, चल सो जा। सूरज की किरण फूटते आशा गांव वाली बहुओं को जगा देती है। सब अंदर आती हैं जहां शहरी बहुएं पैर छूती हैं। प्रणाम सासू माँ। खुश रहो खुश रहो, बस जल्दी से खुशखबरी सुनाकर मेरी तमन्ना पूरी कर दो बहुओं। सास को अंतर करते देखकर गांव वाली दोनों बहुओं को बड़ा दुख होता है। उन दोनों को पति के साथ समय बिताने का मौका भी कम मिलता। इस तरह से दिन गुजरते और चारों प्रेग्नेंट हो जाती हैं। सासू माँ, हम दोनों प्रेग्नेंट हैं, आप जल्दी ही दादी बनने वाली हैं। क्या सचमुच बहुओं? अरे दूधो नहाओ पूतो फलो, आज तो तुम दोनों ने मुझको सोने की सीढ़ी चढ़ा दी। अच्छा बतलाओ, तुम दोनों को क्या खाने का मन कर रहा है? खटाई खाओगी, इमली खाओगी या कैरी मंगा दूं? अब मैं तुम दोनों की पसंद का अच्छा अच्छा खाना बनाऊंगी और देखना बड़ी धूमधाम से गोद भराई करूंगी। तभी दोनों गांव वाली बहू चंपा चमेली भी वहां आकर लजाते हुए बोलती हैं, सासू माँ हमने उल्टी कर दी है, बहुत जल्द हमारा लल्ला आपकी गोदी में खेलेगा। क्या बात है, ये दोनों बॉडम तो बड़ी बल्लेबाज निकली, दोनों ने हमारे साथ बाजी मार ली, नॉट बैड. क्या हुआ सासू जी, आप खुश नहीं हैं? इतना भी क्या उछल रही हो, कोई झंडे नहीं गाड़ दिए तुम दोनों ने। अब चलो रोटी पानी बनाओ। अ, सुनो, ये चूल्हा उठाओ और बाहर चली जाओ। आज से खाना घर में मत बनाना, एक ही कमरा है, उसमें भी तुम धुआं धुआं मचा दोगी। हम प्रेग्नेंट हैं, हमारे होने वाले बच्चे के लिए धुआं अच्छा नहीं। दोनों बहू सही कह रही हैं, वैसे भी ये दौर नाजुक होता है, जाकर आंगन में खाना बनाओ। पर माँ जी, हमारे भी तो पैर भारी हैं और बाहर नीम जितनी कड़वी धूप हो रही है। अरे तो तुम दोनों कोई फूल कुमारी नहीं हो जो मुरझा जाओगी जरा सी धूप से। सास शहरी बहू के आने वाले बच्चों की देखभाल के आगे गांव वाली गर्भवती बहुओं पर जरा भी तरस नहीं करती। वह धूप में खाना बनाती हैं और धीरे धीरे चारों बहू को सात आठ महीने गुजर जाते हैं और गोद भराई की बारी आती है। ट्विंकल बहू, प्रियंका बहू, कल मैं तुम्हारी गोद भराई रख रही हूँ। तुम दोनों की गोद भराई का जोड़ा मैंने दर्जी को सिलने को दे दिया है, शाम तक आ जाएगा और तुम्हारे माता पिता को भी न्योता भिजवा दिया है। ओह हाउ स्वीट सासू माँ। माँ जी, गोद भराई तो हमारी भी होगी, आपने हमारे अम्मा बाबा को न्योता दिया है ना? तभी बात को टालते हुए सास कहती है, अरे होगी भाई होगी, तुम दोनों की भी गोद भराई, लेकिन थोड़े दिन रुक कर। अब देखो एक ही कमरा है, उसमें चारों की गोद भराई नहीं कर सकती, और फिर मेहमानों की खातिरदारी के लिए भी तो कोई होना चाहिए।
ये सुनकर दोनों गांव वाली बहुओं की आंखों में आंसू आ जाते हैं। गोद भराई का दिन आ जाता है। गांव वाली बहू सुबह से ही मेहमानों के लिए आंगन में खाना बनाने लगी थी। तभी आसमान में काले काले बादल छा जाते हैं और जोर से मूसलाधार बारिश शुरू हो जाती है। अरे नहीं, कितनी जोर से बारिश शुरू हो गई। चंपा चलो जल्दी जल्दी सारी पूरी कचौरी हलवा सभी अंदर रखना होगा, वरना सब भीग कर बर्बाद हो जाएगा। एकदम से बरसात आ जाने के बाद दोनों गांव वाली बहुएं सब खाना कमरे के कोने में रख देती हैं, जिससे कमरा भरा भरा सा हो जाता है और अब मेहमान भी आने लगते हैं। इधर कमरे की छत कच्ची होने की वजह से वह भी टपकने लगती है, जिससे दोनों शहरी बहुएं चिड़ चिड़ करने लगती हैं। इस बारिश ने तो हमारी गोद भराई के रंग में भंग डाल दिया। एक कमरे के ससुराल में गोद भराई, उसमें भी पानी टपक रहा है। तभी दोनों के माता पिता भी आ जाते हैं, जहां गर्भवती गांव वाली बहुएं बरसात का पानी रोक रही थी और बार बार पोछा लगा रही थी। वहीं संकोच के दिल से सास स्वागत करती है। समधी जी समधन जी आइए पधारिए ना। अरे ओ गांव वाली बहुओं, कुर्सी तो लगाओ। जी माँ जी, जी बैठिए। दोनों मुंह बनाकर बैठ जाते हैं। तभी माँ रोमा घमंड में फूली बैठी थी। बहू की माँ घमंड में लग रही है, थोड़ा शरबत दे देती हूँ, गुस्सा ठंडा हो जाएगा, क्या पता पीकर। लीजिए समधन जी शरबत। Thanks but no thanks. मुझको तो लगा था कि मेरी बेटियों की गोद भराई के लिए आपने कोई छोटा मोटा बैंक्वेट हॉल बुक किया होगा, मगर आपकी तो इतनी भी औकात नहीं हुई। आपने तो इसे एक कमरे के ससुराल में उनकी गोद भराई करके निपटा दिया। पता नहीं मेरी दोनों बेटियों ने कैसे गरीब लड़कों को चुनकर शादी की। समधन की ऐसी बात सुनकर गरीब आशा का मन टूट जाता है। तभी दोनों शहरी बहू भी बोलने से पीछे नहीं हटती। You are right मम्मा, हमें आपकी बात मान लेनी चाहिए थी। ये शादी करके हम बहुत पछता रहे हैं। हमारे बच्चे भी कैसी जिंदगी जिएंगे इस एक कमरे में। इतने अपमान के बाद सास नजर झुकाए रोने लगती है। तभी गांव वाली बहुएं बोल पड़ती हैं, बस कीजिए आप लोग। अरे घर, पैसा, दौलत, इससे क्या होता है? इंसान का दिल बड़ा होना चाहिए। और माँ जी ने इतना किया आप दोनों के लिए, वो क्या कम है? जितना हो सका उतने में गोद भराई तो की ना। यह सुनकर दोनों शहरी बहू को गलती का एहसास होता है और उनका दिल पिघल जाता है। I am sorry सासू माँ, रियली सॉरी। हमने चिढ़कर पता नहीं क्या क्या बोल दिया, हमसे गलती हो गई। गलती तो मुझसे भी हुई है। मैंने अपनी गांव वाली बहू का इतना अनादर किया, उनके आने वाले बच्चों को कोई भी महत्व नहीं दिया, ना उनकी गोद भराई करवाई। फिर भी उन्होंने अपनी सास की इज्जत को समझा। अब उनकी भी गोद भराई करूंगी। ये सुनकर दोनों गांव वाली बहुओं का मन गदगद हो जाता है और आखिर में सास अपनी दो शहरी और दो गांव वाली बहू की गोद भराई एक ही कमरे में अच्छे से करती है।